दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में काफी पीने से होने वाले फायदे के बारे में बताएंगे नमस्कार दोस्तो स्वागत है एक बार फिर से देशी उपाय में एक और इंपर्टन्ट वीडियो के साथ काफी पीते ही आपके अंदर फूर्टी आ जाती है लेकिन आप जानते हैं कि काफी हमारी नीट को भगाने की अलवा हमारी स्याहत के लिए फायदे मंद होता है भारती समाज में दीरे दीरे काफी पीने का चलन बढ़ रहा है आप जब भी सुबा जगते होंगे तो आपको सबसे पहले चाया काफी चाहिए जिसके बिना आपकी दिन की सुरुवात ही नहीं होती है इसके बिना आप आलसी बने रहते हैं काफी एक लोग प्रिये पेपदार्थ है जिसे उसकी खुस्वू और स्वात के लिए जाना जाता है आम तोर पर ताजगी और फूर्ती पाने के लिए लोग इसका सेवन करते हैं काफी को सर्दियों में सबसे बेस्ट हाट ड्रिंक माना जाता है और काफी फूर्ती प्रदान करने में मदद करती है काफी में प्रयाफ्त मात्रा में काफीन, एंटी आक्सिडेंटस, मैगनीज, पोटाइसियम, मैगनीशियम पाय जाते हैं काफी बिना चीनी के पीनी चाहिए, अगर आप इसमें चीनी मिलाते हैं तो यह काफीन के असर को कम कर देता है आप चाहें तो बेहत कम मात्रा में दूद यह चीनी का इस्तमाल कर सकते हैं यह दिल से जुड़ी बिमारीयों के खत्रे को कम करती है और मूर को अच्छा रखती है सिर्फ सेहत ही नहीं तवचा को खुशूरत बनाने में काफी के काफी पायदे मंदा हैं तो चलिए जानते हैं काफी पीने के पायदे के बारे में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें और बेल आइकन को दबा कर आल नोटिफिकेशन जरूर आन करें ताकि जब भी कोई खास वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको मिल सकें इसलिए आल नोटिफिकेशन जरूर सेलेक्ट करें नमबर एक वजन कम करने के घरेल उपा में काफी का नाम सामिलाता है पताया जाता है कि इसमें मौजूद काफिन मेटा बेलजियम यानि भोजन से उर्जा बनाने की क्रिया को बढ़ाता है साथ ही इसमें पाइदा होने वाले गर्मी मौटाप्य को नियांतरी तरफ करने में सहायव हो सकता है एक अनबैग्यानिक अध्यन में भी जिक्र मिलता है कि कैफिन के दुआरा मेटा बेलजिम बढ़ता है जिसे से वजन कम करने में मदद मिल सकती है इसी वज़े से काफी पीने के फायदे में वजन कम करने को भी गिना जाता है नमबर दो काफी दिल की बिमारी के लिए बहुत ही फायदे मंद होती है नेमित रूप से काफी पीने वाले लोगों को इस्टोक होने का खत्रा कम हो सकता है ऐसा देखा गया है कि महिलाओं में या हिर्दे रोगों के खत्रे को भी कम करता है या आपके रख्ते चापको अधिक समय के लिए बढ़ा सकता है लेकिन इसका मतलब या नहीं है कि या इस्टोक या हिर्दे रोग हो कुछ सोदों से यह बात सामने आई है कि जो लोग दिन में तीन बार काफी का सेवन करते हैं उन्हें दिल की बीमारी होने का खत्रा 21 पीरसी तक कम हो जाता है नमबर तीन सही तरीके से नीट पूरी ना होने के करण आखों में सूजन आ जाती है इसके साथ ही आखों में दर्द की समस्या बनी रहती है तो एक कप काफी का सेवन करें काफी के सेवन से बलड सर्पिलेशन ठीक रहता है जो हमारी आखों के सूजन और दर्द को कम करने में मदद करता है नमबर चार बढ़ती उम्र के साथ आपकी आद्दास कमजोड हो जाती है जिससे आपको अल्जाइमर और फार्किसन का खत्रा बढ़ जाता है रिसर्च के मताबिक हर सुबह एक कप बलाइक काफी पीने से आद्दास बढ़ने में मदद मिलती है साथ ही इससे मस्तिक की कारेचमता भी बढ़ती है काफी मस्तिक और नसों को दिन भर एक्टिव रखने में मदद करती है नमबर पाँच काफी में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो सरीन में एस्टिमा को बढ़ातने में मदद करते हैं जो लोग cycle चलाते हैं या बारी काम करते हैं उन्हें रोजानक काफी का सेवन करना चाहिए स्वाथ के लिए आप cold काफी का भी इस्तमाल कर सकते हैं नमबर च्छ दाथ से संबंद समस्या को दूर करने में काफी फादे मंद होती है cavity दाथों की एक आम समस्या है cavity दाथों की अच्छी सफाई के लिए कहा जाता है काफी के फादे दाथों में जमने वाले cavity को रोख सकते हैं जो लोग नियमित रूप से काफी का इस्तमाल करते हैं उनमें अन्य लोगों की अपच्छा cavity का खत्रा कम होता है यदि आप अपने दाथों की समस्या को दूर करना चाहते हैं तो काफी का उप्योग कर सकते हैं नमबर साथ जो लोग फारकिशन रोख से पीड़ीत हैं उनके लिए काफी का 7 बेतर इलाज माना जाता है ऐसा मानना है कि अलजाइमर रोख का इलाज नहीं है लेकिन काफी के 7 से इसे कुछ हदा तक रोका जा सकता है